Hi guys, welcome back to my channel that Glam Up Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ Eid makeup look. So guys, ये मेकअप लुक इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल और सुपर ग्लॉसी है कि आप इस मेकअप लुक को अगर आपको किसी पार्टी में जाना है या फिर कोई फंक्शन अटेंड करने जाना है तो आप इस मेकअप लुक को ट्राई कर सकते हैं। आप बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेंगी। अगर आप किसी पार्टी में जाएंगी तो आपका जो मेकअप है वो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी नज़र आएगा। सो गाइज, इस मेकअप लुक के साथ मैंने आपके साथ हेयर स्टाइल भी शेयर किया है कि मैंने जो हेयर स्टाइल बनाया वो किस तरीके से बनाया है। सो गाइज, ईद के साथ साथ अगर आपको किसी पार्टी में जाना है तो आप मेकअप के साथ साथ इस हेयर स्टाइल को भी ट्राई कर सकते हैं। इस हेयर स्टाइल को बनाना बहुत ही ईजी है और आप गाइज बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेंगे। अगर आप ईद पे इस मेकअप को ट्राई करते हैं तो आप बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल नजर आएंगे। सो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस सबसे पहले पा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, मेकअप में सबसे पहले अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करें। सो गाइज, गर्मी हो या सर्दी, बहुत लोगों की जो स्किन होती है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहती है। सो गाइज, मेकअप करने से पहले अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करें। सो गाइज, आप कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम अप्लाई कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल है, आप उसे ट्राई कीजिए। सो गाइस, मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद आपको उसे एक से दो मिनट तक अच्छे से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होने के लिए छोड़ देना है। सो गाइस, मॉइस्चराइज़र के बाद आप अपनी स्किन में सीरम अप्लाई कर लीजिए। अपने फेस पर अपने मेकअप को थोड़ा सा शाइनी और ग्लोइंग बनाने के लिए आप अपने फेस पर सीरम अप्लाई कर लीजिए। अगर आपके पास सीरम नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। बट अगर आपके पास सीरम अवेलेबल है तो आप इसे अच्छे से अप्लाई कीजिए। इससे आपकी जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगी। सो गाइस, मैं यहाँ पर विटामिन सी सीरम यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी आप उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है प्राइमर की, तो मैं यहाँ पर ब्लू हेवन का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, प्राइमर लगाते वक्त आपको अपना फेस रगड़ना नहीं है, मसाज नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ टैप टैप करते हुए आपको इसे अपने फेस पर अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। सो गाइस, प्राइमर अप्लाई करने के बाद आपको इसे एब्जॉर्ब होने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद आप फाउंडेशन अप्लाई कर लीजिए। आपके पास जो भी फाउंडेशन है आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, मैं यहाँ पर मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी आप उसे ट्राई कीजिए। और गाइस, जब भी आप अपने फेस पर फाउंडेशन अप्लाई करें तो अपनी नेक पर भी फाउंडेशन ज़रूर अप्लाई करें। और उसके बाद मैं यहाँ पर ब्रश की हेल्प से फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर है, ब्रश है, आप उसकी हेल्प से भी फाउंडेशन को ब्लेंड कर सकते हैं।
सो गाइस फेस का फाउंडेशन मैंने यहाँ पर अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर अपनी नेक का फाउंडेशन भी अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सो गाइस फाउंडेशन मैंने यहाँ पर अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद आपको जहाँ पर भी आपके फेस पर डार्कनेस लगे आप वहाँ पर कंसीलर अप्लाई कर लीजिए। जैसे कि अगर आपको लगता है कि आपके आंखों के आसपास डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है तो आप अपने आंखों पर कंसीलर अप्लाई कर लीजिए, या फिर अगर आपको आपके फेस का कोई पार्ट हाईलाइट करना है तो आप कंसीलर को वहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस मैं यहाँ पर अपने फोरहेड पर और नोज पर भी अप्लाई करूंगी और उसके बाद ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूंगी। सो गाइस कंसीलर भी अप्लाई कर लिया है। उसके बाद अपने फाउंडेशन को, कंसीलर को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पर ब्लू हेवन के यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस देखिए आपको कॉम्पैक्ट पाउडर है वो अपने ब्रश की हेल्प से टैप टैप करके अपने फेस पर लगाना है, आपको रगड़ना नहीं है ब्रश। उसके बाद मैं यहाँ पर नेक पर अच्छे से कॉम्पैक्ट पाउडर को अप्लाई कर लूँगी और उसके बाद बारी आती है आईब्रो फिलिंग की। सो गाइस आप जब भी मेकअप करें अपनी आईब्रोज को अच्छे से फिल करें। ये देखिए इस तरीके से आपको अपनी आईब्रोज को अच्छे से शेप देनी है। सो गाइस देखिए इसी तरीके से मैं अपनी आईब्रोज को अच्छे से फिल इन कर लूँगी, शेप दे दूँगी। सो गाइस देखिए आईब्रोज फिल करने के बाद बारी आती है आई शेडो की। सो सबसे पहले मैं अपनी आईज के ऊपर ब्राउन कलर का आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। ये देखिए आपको इसे अपनी क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई करना है। ये देखिए इस तरीके से अप्लाई करते टाइम आपको इसे अच्छे से ब्लेंड भी कर लेना है। सो गाइस आपको ध्यान में रखना है, आपको ब्राउन कलर का जो शेड है वो अपनी क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई करना है। और उसके बाद मैं रेड कलर का आई शेडो ले रही हूँ जिसे मैं अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई करूँगी। ये देखिए ये रेड कलर आपको अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई करना है। ये देखिए इस तरीके से। सो गाइस जब भी आप कोई भी आई शेडो लगाए उसे अच्छे से ब्लेंड करें। सो गाइस मैं यहाँ पर रेड कलर का शेड अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद मैं अपनी आईलिड के ऊपर हल्का हल्का कंसीलर अप्लाई कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद हम जो भी अपने आईज के ऊपर आई शेडो अप्लाई करेंगे वो काफ़ी अच्छे से दिखेगा। सो गाइस कंसीलर अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पर रेड कलर का शिमरी शेड अप्लाई कर रही हूँ। ये देखिए, और ये मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी हाफ आईज पर अप्लाई करूँगी।
सिर्फ और सिर्फ आपको ये कलर अपनी हाफ आइज़ पर अप्लाई करना है और उसके बाद अपने आईज़ के आउटर कॉर्नर पर मैं गोल्डन कलर का शेड अप्लाई कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। सो बस गोल्डन कलर का शेड भी मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैंने साइड में जो टेप लगाई हुई है मैं उसे अच्छे से हटा दूंगी। और उसके बाद बारी आती है लाइनर की, तो मैं यहाँ पर ब्लू हेवन का वाटर लाइनर यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी लाइनर अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस देखिए आपको बहुत ही शार्प विंग क्रिएट करनी है। जैसे भी आपको लाइनर लगाना पसंद हो आप वैसे ही अपना लाइनर लगाएं। और उसके बाद मैं रेड कलर का जो शेड मैंने अपनी आईज़ के ऊपर अप्लाई किया था उसे मैं अपनी लोअर लैश लाइन पर अप्लाई करूंगी। So guys lower lash line पर रेड कलर का शेड अप्लाई करने के बाद बारी आती है काजल की, तो मैं यहाँ पर पेंसिल काजल यूज़ कर रही हूँ और इसे मैं अच्छे से लगा लूँगी। काजल के बाद लास्ट स्टेप है हमारा मस्कारा अप्लाई करना। तो मैं यहाँ पर ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी मस्कारा अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस मस्कारा भी मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है कॉन्टोरिंग करना। सो गाइस बहुत लोग कॉन्टोर करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैं यहाँ पर हल्का हल्का कॉन्टोर कर रही हूँ। अगर आप नहीं करना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कॉन्टोरिंग करना। सो गाइस अगर आपको किसी फंक्शन में या किसी पार्टी में ये मेकअप करना है तो आप कॉन्टोरिंग कर सकते हैं। और उसके बाद आप ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। सो गाइस कॉन्टोरिंग मैंने कर लिया है। उसके बाद बारी आती है ब्लशर की, तो मैं यहाँ पर हल्का हल्का ब्लशर अप्लाई कर रही हूँ। सो गाइस ब्लशर के बाद बारी आती है हाइलाइटर की, तो मैं अपने आईज़ के इनर कॉर्नर को अच्छे से हाईलाइट कर दूंगी। उसके बाद मैं अपनी नोज़ के ऊपर हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। जो भी पार्ट आपको अपने फेस का हाईलाइट करना है आप इसे वहाँ पर अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद हल्का हल्का मैं अपनी आईब्रोज के ऊपर भी हाईलाइट कर लूँगी। सो गाइस हाइलाइटर मैंने यहाँ पर अप्लाई कर लिया है। उसके बाद बारी आती है लिपस्टिक की, तो मैं यहाँ पर लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। सो गाइस लिपस्टिक अप्लाई करने से पहले आपको अपने लिप्स को लाइनिंग देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो गाइस मेरा जो लिप लाइनर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप लिप लाइनर की तरह भी इसे यूज़ कर सकते हैं, साथ ही साथ एज अ लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसे एज अ लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा कलर है इसका।
सो गाइस, लिपस्टिक के बाद अपने मेकअप को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर सेटिंग स्प्रे अप्लाई कर रही हूँ। सो गाइस, उसके बाद बारी आती है हेयर स्टाइल की। तो आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले थोड़े से बाल अपने आगे निकाल लेने हैं, ये देखिए इस तरीके से। और उसके बाद अपने सारे बालों को अच्छे से लेकर एक रबर बैंड बांध लेना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। और उसके बाद रबर बैंड बांधने के बाद आपको अपने सारे बालों को आगे करना है और उसके बाद नीचे की तरफ देखिए थोड़ा सा नीचे आपको रबड़ लगा लेनी है। और उसके बाद आपको दो पार्ट्स में डिवाइड करके हल्का हल्का फोल्ड करते हुए ऊपर ले जाना है और उसके बाद इसे अच्छे से पिन अप कर देना है। और उसके बाद आपको हल्के से सो गाइस, उसके बाद आपको जो आपने आगे बाल छोड़े थे उसमें से थोड़े से बाल छोड़कर आपको बाकी बाल ऐसे रोल करते हुए घुमाकर अच्छे से पिन अप कर लेना है। सो गाइस, ये बहुत ही सिंपल हेयर स्टाइल है। अगर आपको ईद के लिए मेकअप करना है या फिर अगर आपको किसी पार्टी या फंक्शन में जाना है तो आप इस मेकअप और इस हेयर स्टाइल को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा है। सो गाइज़, ये है मेरा फाइनल लुक। आप इस लुक को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ईद के लिए मेकअप करना है तो आप इस लुक को ज़रूर ट्राई कीजिए, आप बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और प्रिटी नज़र आएंगी। अगर आपको किसी पार्टी में जाना है, कोई फंक्शन अटेंड करने जाना है तो आप इस लुक को ज़रूर ट्राई कीजिए। सो गाइज़, कैसा लगा आपको ये मेरा मेकअप लुक, मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सो गाइज़, आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं मिलूंगी आपको अगली न्यू वीडियो के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए हो तो उसे लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Bye bye, take care.